हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर मैं आपके लिए नया वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज मैं आपके लिए एक Pistashell से बना हुआ एक होम डेकोर लेकर आई हूँ और आशा करती हूँ कि आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए हम अपना craft स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप एक Mdf board ले लीजिए और उस पर अपने हिसाब से आप कोई भी पैटर्न ड्रॉ करें। मैंने यहाँ पर सर्कुलर पैटर्न ड्रॉ किया है और इसको कंप्लीट कर लें। कंप्लीट करने के बाद आप इसे वाइट Acrylic colour से कवर करें और कंप्लीट होने के बाद इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। फ्रेंड्स, इसके बाद जो आपके पास पिस्ता शेल्स हैं, आप उन्हें Fevicol की हेल्प से इन लाइंस के बीच में अच्छे से पेस्ट कर दीजिए और पेस्ट होने के बाद आप इन्हें ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। और ड्राई होने के बाद आप इनके ऊपर वाइट Acrylic colour से इनको कवर कर दीजिए। मेरी बेटी ने भी थोड़ी अपनी कलाकारी दिखा दी है। तो इसके बाद हम इन Pistashell से एक फ्लावर बनाएंगे। आप इसको Gluegun की हेल्प से भी आप इसको बना सकते हैं और एक कार्डबोर्ड पर आप इसको पेस्ट कर लीजिए और वाइट कलर से कवर कर लीजिए। और कंप्लीट होने के बाद आप इसको ड्राई होने दें और फिर Mdf board के मिडल में आप इसको अच्छे से पेस्ट कर दीजिए। और जैसे ही ये फिनिश हो जाए इसको कंप्लीट ड्राई होने दें। इसके बाद आप ब्लू कलर लें और बाहर की बाउंड्री पर आप इसको ब्लू कलर को अच्छे से कोट कर लें। Pistashell पे भी अच्छे से अप्लाई करें और इसके बाद इनर जो लाइनिंग है उसके ऊपर आप येलो कलर करें और जो स्पेस बच गया है उसमें आप ब्लू कलर से आप अपना craft को कलर दे दें। और इसके बाद जो आपके पास जो फ्लावर है जो आपने मिडल में पेस्ट किया है उसे आप पिंक कलर से कोट कीजिए। आप इसके ऊपर डबल कोट भी कर सकते हैं ताकि इस पर वाइट कलर Pistashell का दिखाई ना दे और ये हमारा अच्छे से कवर हो जाए। फ्रेंड्स, इसके बाद मैंने एक Wallputty cone बनाया है और उसको मैंने उसके साइड्स पे अच्छे से मैंने Pistashell को कवर करते हुए लाइनिंग ड्रॉ की है। आप कोन की हेल्प से आराम से आप इसको धीरे-धीरे इसको कवर कीजिए।
पुट्टी कोन बनाते वक्त एक बात ध्यान रखिएगा कि आप इसमें ज़्यादा वाटर ऐड ना करें, अदरवाइज़ ये आपका जो वर्क है वो क्रैक होना स्टार्ट हो जाता है। तो इसलिए आप इसको धीरे धीरे आप इसको कंप्लीट कर लें। ब्लू कलर को और येलो कलर को आप अच्छे से Wallputty cone की हेल्प से कवर करें और इसके बाद आपका ये जो पुट्टी वर्क है वो कंप्लीट हो जाएगा। और ये कंप्लीट होने के बाद आप इसको ड्राई होने के लिए रख दीजिए। जैसे इसका आपका ये ड्राई हो जाए उसके बाद अपना आप मिरर वर्क करना इस पर स्टार्ट कर सकते हैं। मैंने अलग-अलग शेप के Mirrors लिए हैं और उनको ग्लू की हेल्प से मैंने इसको पेस्ट कर दिया है। और देखिए अब हमारा डेकोर कैसा लग रहा है, कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। अब पुट्टी की हेल्प से मैंने यहाँ पर डॉट्स लगाए हैं और मिडल में कुछ लाइंस ड्रॉ की हैं ताकि हमारा जो craft है वो हमारा अच्छा दिखाई दे। इसके बाद आप इसको कंप्लीट करें इसी तरह से। और ये कंप्लीट होने के बाद मैंने इस पर Pistashell पर गोल्डन Acrylic colour मैंने किया है और इसके बाद हमारा craft जो है और भी ज़्यादा सुंदर दिखाई देने लगता है। और देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद जो ये हमारा फाइनल लुक है हमारे craft का वो कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें and thanks for watching. Bye bye.